नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 की धारा अड़सठ एवं धारा उनहत्तर के संदर्भ में। दोस्तों, धारा अड़सठ में ग्राम निधि का प्रावधान किया गया है, गांव फंड, और धारा उनहत्तर में समेकित ग्राम निधि यानी कि कंसोलिडेटेड गांव फंड का प्रावधान किया गया है। अब हम पहले इसको बेयर एक्ट से पढ़ेंगे और फिर इसको समझेंगे। अगर आप लोगों ने अपने बेयर एक्ट अभी तक नहीं निकाले हैं तो कृपया वीडियो को यहीं पर रोककर पहले आप अपने बेयर एक्ट ले आइए और उसमें धारा अड़सठ खोल लीजिए। दोस्तों, धारा अड़सठ की उपधारा एक में लिखा है कि इस संहिता के अधीन किसी ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या किसी भूमि प्रबंधक समिति द्वारा प्राप्त समस्त धनराशि ग्राम निधि में जमा की जाएगी। तो ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और भूमि प्रबंधक समिति जो राशि प्राप्त करेंगी, जो भी तरह तरह से ग्राम सभा को धनराशि प्राप्त होगी, ग्राम पंचायत को प्राप्त होगी, भूमि प्रबंधक समिति को प्राप्त होगी, तो वो सब ग्राम निधि में जमा कर दी जाएंगी। ठीक है, मतलब गांव है, गांव की एक निधि बना दी, गांव का एक फंड बना दिया, और फिर उस ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और भूमि प्रबंधक समिति द्वारा जो धनराशियां प्राप्त की जाएंगी वो उस ग्राम निधि में जमा करा दी जाएंगी। आगे इन्होंने एक परंतुक दिया है, परंतु धारा सड़सठ के अधीन प्राप्त क्षतियों या प्रतिकर की धनराशि को समेकित ग्राम निधि में जमा किया जाएगा। अगर आप लोगों ने धारा सड़सठ वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको भी देख लीजिएगा, तो आपको कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब इसमें यह कह रहे हैं परंतुक में कि धारा सड़सठ में जो क्षतियां और जो प्रतिकर की धनराशि अगर कोई प्राप्त होती है उसको ग्राम निधि में नहीं किया जाएगा, उसको समेकित ग्राम निधि में जमा किया जाएगा। Provided that the amount of damages और compensation recovered under section 67 shall be credited to the consolidated gaon fund. आगे इसकी उपधारा दो पर आते हैं। इस संहिता द्वारा निरसित किसी अधिनियम के अधीन गठित और ऐसी संहिता के प्रारंभ होने के तत्काल पूर्व बनी रहने वाली ग्राम निधि इस धारा के अधीन गठित की हुई समझी जाएगी। यानी कि जो ये हमारा UP revenue code 2006 है, इस कोड ने अगर किसी एक्ट को निरसित कर दिया है, रिपील कर दिया जाए, और उस एक्ट के अंतर्गत कोई ग्राम निधि बनी हुई थी, तो वो ग्राम निधि इस धारा के अधीन गठित की हुई ग्राम निधि समझी जाएगी, ये बात कह रहे हैं। और ऐसे ही जो ये UP revenue code 2006 है, इसके प्रारंभ होने से पहले, तत्काल पहले अगर कोई ग्राम निधि थी तो वो भी इस धारा के अधीन गठित की हुई समझी जाएगी।
आगे आते हैं उपधारा तीन पर। ग्राम निधि का संचालन इस रीति से किया जाएगा और ऐसे प्रयोजनों के लिए उपयोजित किया जाएगा जैसा कि विहित किया जाए। तो जैसा प्रेस्क्राइब किया जाएगा उसी हिसाब से इस गांव फंड को ऑपरेट कर लिया जाएगा। ठीक है, तो ग्राम निधि में आपने ये पढ़ा, ग्राम निधि क्या होती है, गांव की निधि होती है। इसमें ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति, तीनों को जो जो धनराशि प्राप्त होगी वो गांव निधि में जमा हो जाती है। जैसे मान लीजिए बैंक में एक अकाउंट खुलवा दिया ग्राम निधि के नाम से, ठीक है, उस अकाउंट में जितना जितना पैसा ग्राम सभा को प्राप्त हुआ, ग्राम पंचायत को प्राप्त हुआ, भूमि प्रबंधक समिति को प्राप्त हुआ, वो सब पैसा एक जगह जमा हो गया। लेकिन धारा सड़सठ के अधीन अगर कोई धनराशि प्राप्त हो रही है क्षति की या प्रतिकर की, उसको कंसोलिडेटेड गांव फंड में जमा किया जाएगा, इसमें नहीं किया जाएगा। इसलिए यह परंतु बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है एग्जाम में इस पर कोई प्रश्न बन जाए कि धारा सड़सठ के अधीन अगर कोई प्रतिकर की धनराशि प्राप्त होती है तो वो किसमें जमा की जाएगी। ठीक है, आगे धारा 69 पर आते हैं। धारा 69 समेकित ग्राम निधि कंसोलिडेटेड ग्राम फंड का प्रावधान करती है। ये समेकित ग्राम निधि हर जिले में स्थापित की जाती है। अगर राज्य सरकार चाहे तो इसको हर तहसील में भी स्थापित करवा सकती है, लेकिन ये हर जिले में स्थापना की जाती है। और इसमें क्या-क्या जमा किया जाता है, इसमें कह रहे हैं धारा अड़सठ की उपधारा एक के परंतुक में निर्दिष्ट धनराशि। जो अभी हमने धारा अड़सठ ग्राम निधि पढ़ी थी उसमें हमने परंतुक पढ़ा था कि धारा सड़सठ के अधीन प्राप्त क्षतियों और प्रतिकर की धनराशि को समेकित ग्राम निधि में जमा किया जाएगा। वही वाली बात यहां पर कह रहे हैं कि धारा अड़सठ की उपधारा एक के परंतुक में निर्दिष्ट धनराशि, the amount referred to in the proviso to sub section one of section sixty eight. आगे उपधारा, आगे कह रहे हैं उपधारा दो के अधीन कलेक्टर द्वारा प्राप्त समस्त अंशदान। अब जो उपधारा दो है इसी धारा की, इसमें कह रहे हैं कि कलेक्टर को जो अंशदान प्राप्त होगा, all contributions received by the collector under subsection two, वो भी कंसोलिडेटेड गांव फंड में जमा किया जाएगा। अब उपधारा दो के अधीन क्या अंशदान प्राप्त किया जाएगा इसे मैं आपको आगे बताऊंगा। अगला कह रहे हैं गांव में ऐसी अन्य धनराशि जैसी भेद की जाए। तो जो अगर कोई अदर अमाउंट है, अगर प्रेस्क्राइब किया जाता है कि कंसोलिडेटेड गांव फंड में जमा होगा तो उसको भी कंसोलिडेटेड गांव फंड में जमा कर लिया जाएगा। अब इसकी उपधारा दो पर आते हैं जिसका अभी जिक्र आया था कि उपधारा दो के अधीन कलेक्टर द्वारा प्राप्त समस्त अंशदान। तो उपधारा दो में क्या कह रहे हैं, किसी जिले में प्रत्येक ग्राम पंचायत कलेक्टर को वार्षिक रूप से धारा सड़सठ के अधीन ग्राम निधि में जमा की गई कुल धनराशि के ऐसे प्रतिशत में जैसा कि राज्य सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित किया जाए विहित रूप में भुगतान करेगी, जो 25% से अधिक ना हो।
ये बात समझ में आई आपको? देखिए, हर जिले में कलेक्टर होता है और हर जिले में बहुत सारे गांव होते हैं और उन गांव में ग्राम पंचायत होती है। तो हर ग्राम पंचायत की ये लायबिलिटी बना दी गई है कि जो भी हर ग्राम पंचायत को ग्राम निधि में धनराशि जमा कराएगी तो उस धनराशि की एक परसेंटेज वो कलेक्टर को एनुअली देगी। जैसे जिले में जो कलेक्टर है तो उस जिले की ग्राम पंचायत जो ग्राम निधि में धनराशि जमा की जाएगी उसका कुछ परसेंट अमाउंट कलेक्टर को देगी। अब कितना परसेंट देगी ये राज्य सरकार अधिसूचित करेगी, लेकिन यहां पर यह रिस्ट्रिक्शन है कि जो परसेंटेज है वो 25% से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये 25% आपको ध्यान रखना है, ये परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे आते हैं उपधारा 3 पर। समेकित ग्राम निधि का संचालन कलेक्टर द्वारा किया जाएगा और उसे निम्नलिखित प्रयोजनों के लिए उपयोगिता किया जा सकता है। The consolidated gaon fund shall be operated by the collector and any may be applied for the following purposes namely. तो समेकित ग्राम निधि आपने जैसे कि पहले देखा ही कि हर जिले में इसकी स्थापना की जाती है, तो फिर जिलाधीश जो हमारे कलेक्टर होते हैं, डीएम होते हैं, जिनको रेवेन्यू कोड में कलेक्टर कहते हैं, ये ही कंसोलिडेटेड ग्राम फंड का संचालन करते हैं कि कैसे कैसे उसे खर्च करना है। अब कंसोलिडेटेड ग्राम निधि किन किन चीजों में खर्च की जा सकती है ये भी U.P. रेवेन्यू Code में बता दिया गया है, इसे हम पढ़ लेते हैं। पहले कह रहे हैं धारा 72 के अधीन नियुक्त अधिवक्ताओं की फीस और उनके भत्तों आदि कोई हो का भुगतान। तो सबसे पहली चीज आप ही से, आप ही से रिलेटेड आ गई है कि भाई जो एडवोकेट की फीस है, उनके जो अलाउंसेज हैं, तो धारा 72 में जो नियुक्त किए गए हैं एडवोकेट, उनकी फीस और उनके अलाउंस कंसोलिडेटेड गांव फंड से दिए जाएंगे। अगला भी आप ही से संबंधित है। इस संहिता के अधीन ग्राम पंचायत या भूमि प्रबंधक समिति द्वारा या उसके विरुद्ध वादों के संचालन और अभियोजन आवेदनों या अन्य कार्रवाइयों के संबंध में उपगत व्ययों का भुगतान। ठीक है, तो जो केसेस चल रहे हैं उनमें जो खर्चे आते हैं उनका भुगतान। और अगला है सामान्य उपयोगिता की भूमि के संरक्षण, परिरक्षण और विकास पर उपगत व्यय का भुगतान। Expenses incurred on the development of land of common utility. तो सामान्य उपयोगिता की कोई भूमि है उसका संरक्षण करने पे, परिरक्षण करने पे, विकास करने पे कोई भुगतान है वो। अगला कह रहे हैं किसी ऐसी अन्य धनराशि का भुगतान जिसे राज्य सरकार साधारण या विशेष आदेश द्वारा ऐसी निधि पर समुचित भार के रूप में, प्रभार के रूप में घोषित कर दे।
तो और कोई धनराशि का भुगतान भी कलेक्टर कर सकता है जिसे राज्य सरकार साधारण या विशेष आदेश द्वारा घोषित कर दे। आगे उपधारा चार पर आते हैं। इस संहिता द्वारा निरसित किसी अधिनियम के अधीन गठित और इसके प्रारंभ के तत्काल पूर्व विद्यमान समेकित गाँव निधियों को इस धारा के अधीन गठित किया हुआ समझा जाएगा। मतलब यही है कि UP revenue Code द्वारा अगर कोई एक्ट निरसित किया गया है, रिपील किया गया है और उस एक्ट में कोई ग्राम निधि, समेकित ग्राम निधि गठित थी या UP revenue Code प्रारंभ होने के तत्काल पहले कोई समेकित ग्राम निधि थी तो उनको इस धारा के अधीन गठित किया गया समझा जाएगा। मतलब इसी ग्राम निधि में वो समेकित ग्राम निधि में शामिल हो जाएंगे एक तरीके से। आगे आते हैं उपधारा पांच पर, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। राज्य सरकार गजट में अधिसूचना द्वारा निर्देश दे सकती है कि प्रत्येक तहसील के लिए एक समेकित ग्राम निधि भी इस प्रयोजन के लिए और विहित रीति से स्थापित की जाएगी। आपने उपधारा एक में पढ़ा था कि समेकित ग्राम निधि की स्थापना जिले के लिए की जाती है, प्रत्येक जिले के लिए, लेकिन यहां पर यह प्रोविजन रखा गया है कि अगर राज्य सरकार चाहे तो गजट में अधिसूचना के द्वारा प्रत्येक तहसील के लिए भी एक समेकित ग्राम निधि स्थापित कर सकती है। ठीक है, तो आपने धारा अड़सठ में ग्राम निधि पढ़ा, धारा उनहत्तर में समेकित ग्राम निधि। ग्राम निधि ग्राम से संबंधित है, उसमें ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति द्वारा जो धनराशि प्राप्त की जाती है वो उसमें जमा की जाती है। समेकित ग्राम निधि प्रत्येक जिले में स्थापित की जाती है, उसमें एक तो जो धारा सड़सठ के अधीन क्षतियां और प्रतिकर की धनराशि है वो जमा की जाती है, और उपधारा दो के अधीन जो कलेक्टर द्वारा प्राप्त अंशदान है जो 25% से अधिक नहीं हो सकता, जो प्रत्येक ग्राम पंचायत कलेक्टर को वार्षिक रूप से देती है, ग्राम निधि में जमा की गई कुल धनराशि के परसेंटेज के रूप में वो जमा किया जाता है। फिर आपने पढ़ा कि समेकित ग्राम निधि का संचालन कलेक्टर द्वारा करा जाएगा और कुछ उद्देश्यों के लिए करा जाएगा, वो उद्देश्य इन्होंने बताए हैं। एक तो सबसे आसान शब्दों में बताऊं तो एडवोकेट की फीस और उनके अलाउंसेस, और दूसरे में जो केसेस हैं तो केसेस के संचालन में जो खर्चे आ रहे हैं वो। तीसरा है अगर कोई सामान्य उपयोगिता की भूमि है तो उसके विकास पर, संरक्षण पर, परिरक्षण पर कोई खर्चा हो रहा है तो वो। और अगर कोई धनराशि स्टेट गवर्नमेंट साधारण या विशेष आदेश द्वारा घोषित कर दे कि ये समेकित ग्राम निधि में मानी जाएगी तो फिर वो भी। और इस संहिता द्वारा निरसित किसी अधिनियम के अधीन गठित अगर कोई समेकित ग्राम निधि है या इस संहिता के प्रारंभ होने से तत्काल पहले कोई विद्यमान समेकित ग्राम निधि थी तो उनको भी इसी धारा के अधीन गठित किया गया समझ लिया जाएगा। और लास्ट में कह रहे हैं कि राज्य सरकार गजट में अधिसूचना द्वारा निर्देश दे सकती है कि प्रत्येक तहसील के लिए एक समेकित ग्राम निधि भी स्थापित की जाए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको आज का विषय पूरी तरह समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा हो तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।